सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और प्रेस कीजिए बेल आइकन को नोटिफिकेशन के लिए।
हाय दोस्तों, स्वागत है इस चैनल में। मैं आज आपके सामने लेके आया हूँ ये डिस्कस करने के लिए UP PCS assistant prosecution officer, यानी कि जो यूपी पीसीएस में Assistant Prosecution Officer या इसको बोलते हैं हिंदी में सहायक अभियोजन अधिकारी की पोस्ट के लिए तैयारी कर रहे हैं, वो किस तरह से कर सकते हैं और क्या उनका प्रोसेस है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, एज लिमिट्स क्या है और इसमें कौन कौन सी वो बुक या नोट्स पढ़ें जिससे कि वो इस एग्जाम को जल्दी से क्रैक कर पाएँ। क्या क्या आपको इसमें करना होगा, ये सारी चीज़ें हम इस वीडियो में डिटेल्स में देखेंगे। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि पूरा का पूरा ये यूपी पीसीएस ही नहीं, आप अगर बीपी में एस बीपी पीसीएस की भी करेंगे तैयारी बिहार के लिए, झारखंड के लिए या अन्य स्टेट के लिए, तो लगभग जो उसमें syllabus है वो ऑलमोस्ट सभी का सेम होता है। तो आप स्पेशली देखिए ये यूपी पीसीएस मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है UPSC के लिए, तो आप एक बार यहाँ पे देखिए यूपी पीसीएस में क्या क्या है। तो इसके जैसे कि आप देख सकते हैं स्क्रीन पे तीन आपके जो है प्रोसेस है। पहला part preliminary exam, another one is the main exam और third one is the fifty interview. जो इंटरव्यू है इसमें फिफ्टी मार्क्स का है, यानी कि आपके पचास मार्क मार्क्स का जो होगा इंटरव्यू होगा। और जो प्री एग्जाम है उसके भी दो पार्ट हैं और जो मेन एग्जाम है उसके फोर पार्ट हैं। वो क्या क्या है डिटेल्स में मैं आपको इसमें बता देता हूँ। लेकिन उससे पहले जो लोग तैयारी कर रहे हैं उनके पास जो क्वालिफिकेशन होनी चाहिए वो आप देख लीजिए। या तो वो लोग अपना फाइव वर्ष वाला B A L L B का कोर्स किए हों या three years L L B course किए हों, ये ज़रूरी है, ठीक है। और अगर आप सरकारी वकील के लिए देख रहे हैं तो उसके आप देख सकते हैं कि दो मेथड उसमें नॉर्मली होते हैं। एक तो नंबर वन और जो एक्सपीरियंस के हिसाब से होता है, एक्सपीरियंस बेस पर होता है, और नंबर टू जो एग्ज़ाम के बेस पे होता है। तो हम जो आज बात कर रहे हैं एग्ज़ाम के बेस वाली कर रहे हैं, क्योंकि जो एक्सपीरियंस वाला है वो उसको सरकारी वकील में काउंटिंग तो होती है, मगर सपोज कीजिए कि जब तक जिस गवर्नमेंट ने उनको सरकारी पद पर चुना है वो सरकार रहती है, वो तभी तक उस पद पर बने रहते हैं, है ना। चांसेस है कि अगली सरकार आए उनको हटा दे या फिर अगली सरकार से तालमेल ना अच्छा बन पाए तो हटा दे। तो इसलिए हम इस वाले की तो बिल्कुल भी बात नहीं कर रहे हैं कि इसमें एक्सपीरियंस कितना होना चाहिए, किस किस आ, जो सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के वकील के अंडर उन्होंने गाइडेंस ली होनी चाहिए या बार काउंसिल का लाइसेंस होना चाहिए नहीं होना चाहिए। तो इसकी हम यहाँ बिल्कुल भी बात नहीं करेंगे। हम इस परमानेंट की बात कर रहे हैं जो कि जो होता है एग्जाम बेस पर, ठीक है। इसका एग्जाम एपीओ होता है, ठीक। एपीओ आप किस तरह से क्लियर कर सकते हैं, देखिए जो यूपी में एज लिमिट है वो twenty one to forty years है, यानी कि इक्कीस से चालीस साल तक आप इस एग्जाम को दे सकते हैं। कहीं कहीं थर्टी फाइव भी दिखाता है, वो कैटेगरीज वाइज है। एक बार आप ज़रूर ऑनलाइन चेक कर लें क्योंकि कुछ बहुत सारे बदलाव आ जाते हैं, तो एज का आप एक बार देख सकते हैं। यहाँ पे चलते हैं जो प्रीलिमिनरी एग्ज़ाम है, जिसको प्रारंभिक परीक्षा कह सकते हैं आप, है ना, उसमें क्या क्या आपका क्राइटेरिया है। देखिए उसके दो पेपर होते हैं, एक जनरल स्टडी का, another one is the law. क्योंकि एलएलबी के स्टूडेंट हैं तो लॉ मैंडेटरी है, सरकारी वकील है लॉ मैंडेटरी है। लेकिन यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट बात जो है, आप देखेंगे जो जनरल स्टडी आप यहाँ पर कवर करेंगे, जैसे कि इंडियन नेशनल मूवमेंट, ठीक है, Indian history, Indian polity and economy, world geography and population, current event and national and international importance. तो यहाँ पे ये पांच टॉपिक जो लिए गए हैं, ये पांच टॉपिक यहाँ के लिए इम्पोर्टेंट तो हैं ही, साथ साथ में अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, यूपीपीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, या बीपीएससी की तैयारी आप कर रहे हैं, या एसएससी की एग्जाम की तैयारी आप कर रहे हैं, स्पेशली सीजीएल के लिए जो कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल एग्जाम है, ठीक है, तो आप लोअर यूपीपीसीएस या पी की तैयारी कर रहे हैं तो ये भी पार्ट आपके वहाँ पे कवर होंगे, ये सारे इंक्लूड हैं। आप मान के चलिए कि जो ये डिटेल में हम आपको यहाँ पे पढ़ाएंगे इससे बाहर कुछ नहीं आएगा। और ये जनरल स्टडी वाला ये वाला पूरा पार्ट आपका 50 मार्क्स यहाँ पे दे के जाएगा। अगर आप इन सारी चीज़ों की भी तैयारी करें तब भी आप इस सीरीज का बेनिफिट उठा सकते हैं जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है, ठीक है। आप बस चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, प्रेस कर लीजिए बेल आइकन को, ताकि जब भी हम जनरल स्टडी या करंट टॉपिक से रिलेटेड आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की लिस्ट या टॉपिक पढ़ाएं तो आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और या वो टॉपिक वाइज मिल जाए, ठीक। अब चलते हैं कि देखिए जो नेशनल, इंडियन नेशनल मूवमेंट है या ज्योग्राफी है, हिस्ट्री है, इनके साथ साथ आपको बड़े एग्जाम की तैयारी करें तो उनमें बेनिफिट तो मिलेगा, पर काफ़ी हद तक अगर जो लोग एसएससी इंटर लेवल का एग्जाम देते हैं, वो बैंक पीओ की तैयारी कर रहे हैं, है ना, बैंक पीओ के लिए भी आपको यहाँ पे मिल जाते हैं काफ़ी क्वेश्चन। और यूपी पुलिस या यूपीएसआई क्या है उनके लिए भी थोड़ा इंपॉर्टेंट ये रोल करती हैं, मगर as compare to UPSC, PCS, bank PCS तो ये बहुत ज़्यादा है। और स्पेशली जो एग्जाम दे रहे हैं PCS J, PCS J judiciary exam है या UPSC या पीसीएस का दे रहे हैं, उनको तो ये पार्ट बिल्कुल भी नहीं छोड़ना चाहिए। क्यों मैं इस पर बार बार टाइम लगा रहा हूँ, क्योंकि देखिए ये वाला जो इम्पोर्टेंट पार्ट है जनरल स्टडी का, अगर आप इसको बहुत अच्छे से कवर करेंगे तो आप कभी भी किसी भी एग्जाम को अच्छे से तैयारी कर पाएंगे। क्योंकि देखिए लॉ वाला तो आप अगर एलएलबी या बीए एलएलबी हैं तभी आप दे पाएंगे, लेकिन जो पहला वाला पार्ट है जनरल स्टडी का, आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं, किसी भी स्ट्रीम से आपको ये इन्फॉर्मेशन कभी भी आपको नुकसान नहीं देगी, तो आप इसको जरूर देखें। इसीलिए हम स्टार्टिंग जनरल स्टडी से करेंगे, then we will move on the law one, ठीक है। तो अब इसमें क्या होंगे कि हम टॉपिक के साथ पुराने जो करंट अफेयर के या जो ओल्ड जो क्वेश्चन पेपर है टेन इयर्स के उनको सॉल्व कराएंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कैसे आप देख पाएँ या किस तरह से उनको लिखें, और साथ ही साथ में जो बहुत ही मेन इंपॉर्टेंट होगा, जो मेन के लिए होगा कि राइटिंग स्किल्स आप किस तरह से करें, है ना, राइटिंग आंसर राइटिंग किस तरह से करें। तो ये सारी चीज़ें हम इसमें टॉपिक वाइज कवर करेंगे विद ट्रिक ट्रिक्स, जिससे कि आपको हमेशा के लिए याद रहे।
आगे चलते हैं, इसमें लो वाला पार्ट आता है सेकंड पेपर प्री में ये आता है तो इसमें देखेंगे criminal procedure of code CrPC यहाँ पे होगा आईपीसी होगा Indian penal code UP police and regulating under act होगा और इंडियन एविडेंस एक्ट। ये इतने इंपॉर्टेंट है कि अगर आप पीसीएसजे या एपीओ देख रहे हैं तो आप इनको इग्नोर करने के बाद सफलता नहीं पा सकते। तो इसलिए आपको ये अगर एपीओ या पीसीएसजे के लिए तो आप ज़रूर कंटिन्यू रहिए इस सीरीज के साथ। तो देखिए, जैसा कि हम बताते हैं कि ये एपीओ का प्रीलिमिनरी एग्जाम का पैटर्न क्या होता है। देखिए, इसमें डेढ़ सौ अंकों का जो एक समय पेपर होता है, इसकी अवधि दो घंटे की होती है या 120 मिनट, दोनों एक ही बात है, ठीक है। तो जो भाग वन है, जैसे मैंने आपको बताया था, ये सामान्य ज्ञान कह लीजिए, जीएस कह लीजिए, जनरल स्टडी, ये फिफ्टी नंबर्स का क्वेश्चन होता है, जिसमें मैं आपको बता रहा था कि Indian geography, Indian national movement है ना, और जो पॉलिटी आ गई, करंट इवेंट आ गए, करंट टॉपिक्स आ गए, वो सारे वहाँ पे होंगे। और जो अनदर वन था जो लॉ से रिलेटेड था वो हंड्रेड का है, यानी कि टोटल ये पेपर आपका वन फिफ्टी नंबर का होता है। वन फिफ्टी नंबर में आपको ये दो चीज़ें इंक्लूड होती हैं। तो हमारा जो यहाँ पे इस चैनल पे पूरा हम कंट्रोल करेंगे, पहले वाले से स्टार्टिंग करेंगे, यानी कि जो फिफ्टी मार्क्स का आपका कवर कराएंगे सामान्य ज्ञान वाला, then we will move on the hundred वाले पे, क्योंकि जो बंदे एक्चुअली सिर्फ एपीओ को नहीं करना चाहते, इस वाली सीरीज को देखकर, जनरल स्टडी को देखकर, वो लोग भी बेनिफिट उठा सकते हैं, ठीक है। आग, आगे चलते हैं कि जब प्री क्लियर हो जाता है तो प्री में आपको क्या क्या चीज़ें यहाँ पे पढ़ने के लिए मिलेंगी। जैसे कि ये हिंदी में दिया गया है कि सामान्य विज्ञान, ज्ञान, इतिहास, राष्ट्रीय आंदोलन, ज्योग्राफी, प्रदूषण और ये सारी चीज़ें है ना। इसमें देखिए नंबर वाइज दिखाया गया है कि दस नंबर तक का अभी तक का जो कंपेयर चार्ट है वो क्या आता है कि अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं से, जैसे आजकल इजराइल और इराक की बहुत अच्छी ईरान की फाइट चल रही है, है ना, अच्छी क्या कह लीजिए करंट टॉपिक है, ठीक है, फाइट्स कभी भी अच्छी नहीं होती। और सामान्य विज्ञान का एट नंबर का है, इंडियन हिस्ट्री एट नंबर की है आपकी, इंडियन नेशनल मूवमेंट जो भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन था वो एट नंबर का है। राजनीतिक अर्थव्यवस्था से यहाँ पे जरूर निकल के आएंगे, क्योंकि कोविड की वजह से काफ़ी जीडीपी पे इफेक्ट पड़ा है, जो जीडीपी चेंज हुआ है उसके साथ साथ जो अर्थव्यवस्था है, इकोनॉमी है, उसमें भी बहुत सारे चेंजेज आए हैं। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ से भी अच्छा खासा क्वेश्चन बनने के चांसेस हैं। इंपॉर्टेंट पार्ट होगा ये इस बार के लिए 2021 और 22 के एग्जाम के लिए। और साथ ही साथ विश्व भूगोल और पोल्यूशन, देखिए प्रदूषण है यहाँ पे, तो इसलिए ये भी इंपॉर्टेंट होने वाला है जो लोग इस बार की तैयारी कर रहे हैं। रीजन क्यों है? क्योंकि जो लोग कोविड की वजह से जो लॉकडाउन लगे हैं या फिर अपने आप को क्वारंटाइन किए हैं या जो लोग घर में हैं, तो प्रदूषण काफ़ी हद तक निखर गया। आपका नॉइज़ पॉल्यूशन नहीं है, आपका एयर पॉल्यूशन नहीं है, है ना, उनसे रिलेटेड वाटर पॉल्यूशन में भी काफ़ी ज़्यादा है, वहाँ पे देख सकते हो डिफरेंस आया है। तो ये सारी चीज़ें हम चर्चा करेंगे जब इसमें पढ़ेंगे कि किस किस तरीके से आपको क्वेश्चन मिल सकते हैं और आपको किस तरीके से आंसर देना है, so that you can get the maximum number from that question, right. So आगे चलते हैं इसी सीरीज में।
तो अब हम बात करते हैं, अगर हम आगे चलेंगे तो इसमें देखिए जो सेकंड पार्ट है, जैसे कि मैं बार बार इसको क्यों बता रहा हूँ, मैंने इसे हिंदी में भी बताया और इंग्लिश में भी बताया कि जो इंडियन पिनल कोड है वो आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा अगर आपका एम ए पी ओ है, अगर आप सरकारी वकील है तो इसको ए पी ओ आपको, अगर आपका प्लान है तो आपको इंडियन पिनल कोड को कभी भी छोड़ नहीं सकते आप, क्योंकि ये आपको थर्टी फाइव तक के मार्क्स दिलाएगा। एविडेंस एक्ट आपको twenty five, rest twenty five and another one जो इंडियन पुलिस वाला है वो फिफ्टीन। तो यहाँ पे आपको ये तीन टॉपिक तो बहुत अच्छे से कवर करने हैं और प्लस आप जो जनरल स्टडी का फिफ्टी का कर लेते हैं तो आपका जो है अच्छा खासा वन थर्टी फाइव तक जाता है और वन ट्वेंटी पे आपकी कट ऑफ आराम से आप इस क्लियर कर लेंगे इस प्री को। प्री को क्लियर करने के बाद जैसे मैंने बताया आपका मेन एग्जाम होगा। मेन को मेन रिटर्न में है, ये ऑब्जेक्टिव फॉर्म में होता है, यहाँ पर टिक मार आते हैं। तो जो अगर मेन एग्जाम आप क्लियर करते हैं तो वहाँ पे आपको मिलते हैं चार पेपर। उन चार पेपर को हर एक पेपर का हंड्रेड नंबर के मार्क्स होते हैं, हंड्रेड हंड्रेड नंबर के मार्क्स है, यानी कि फोर हंड्रेड नंबर के आपके मार्क्स होंगे उस नंबर के और मेन एग्जाम के। और जो समय सीमा निर्धारित की गई है, जो टाइमिंग है एग्जाम की, वो थ्री आवर्स है। काफ़ी कुछ आपको यहाँ पे लिखने को लिखना पड़ेगा। आप मान के चलिए कि अगर आप दिन में दो प्रैक्टिस सेट नहीं करते तो आप वो एक्चुअली ना तो स्पीड डेवलप कर पाएंगे और ना ही उस एग्जाम में कितना अच्छे से अपना हैंड राइटिंग को बरकरार करते हुए लिख पाएंगे। देखिए अब आप मान के चलिए कि एग्जाम जो होता है ये रिटर्न एग्जाम है, आपको यहाँ पर अगर राइटिंग स्किल्स अच्छे से नहीं आती, नंबर एक। नंबर दो, आपकी hand writing H H W लिख देता हूँ इसको, हैंड राइटिंग भी आपकी अच्छी नहीं है। और नंबर तीन, अगर आप स्पीड मेंशन नहीं करते तो सिर्फ आपके पास अगर नॉलेज है तो आप समझ लीजिए तब भी आप फ्लॉप हैं, सुपर फ्लॉप हैं। अगर आपके पास राइटिंग स्किल्स है, आपको टाइम मैनेजमेंट अच्छा आता है, स्पीड कंट्रोल करनी आती है, हैंड राइटिंग अच्छी आती है और नॉलेज आपकी ओके ओके है, तब भी आप इस एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि अगर आपके पास सिर्फ नॉलेज है, आप पता नहीं है आपको कितनी स्पीड में लिखना है, तब भी आप क्वेश्चन छोड़ आएंगे। हैंड राइटिंग अच्छी नहीं है, ये पता नहीं चला आप मतलब उर्दू लिख के आए हैं या हिंदी लिख के आए हैं या इंग्लिश लिख के आए हैं, तब भी आपके नंबर कट हो जाएंगे। बेशक आपकी नॉलेज अच्छी हो। और राइटिंग स्किल्स का मतलब यहाँ पे हैंड राइटिंग से नहीं है। देखिए एक भी बात, एक ही बात को लिखने के काफ़ी सारे तरीके होते हैं। जैसे कि यहाँ पे जो सबसे बढ़िया होता है टेन एट्टी और टेन का एक प्रोसेस होता है कि जब भी आप किसी बड़े एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे हैं, खासकर UPSC, UPPCS, PCS, JAPO, इन सारे एग्जाम के लिए आप किस तरह से लिख सकते हैं। तो देखिए जो टेन परसेंट में आपको क्या लिखना है, एट्टी परसेंट में क्या लिखना है और टेन परसेंट में क्या लिखना है, ये आंसर देने की तरीके हैं। मान के चलिए एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि भारत की अर्थव्यवस्था के बारे में बताइए, तो आपको उस दस परसेंट में उस पूरे जो क्वेश्चन में आप डिस्कस करने वाले हैं, जो मेन मेन टॉपिक है, आपको हाईलाइट कर देना है।
उस 80 परसेंट में जो आपने हाईलाइट किया उसको डिटेल्स में विद एग्जाम्पल एंड कुछ अगर आपके पास आ, आ, क्या बोल सकते हैं उसको इमेज बना सकते हैं या कुछ आप ग्राफ बना सकते हैं या कर्व बना सकते हैं। इकोनॉमी की बात की है तो कर्व भी ज़रूर होंगे। तो आप इस 80 परसेंट में उसको कंट्रोल कर सकते हैं। और जो लास्ट का टेन परसेंट आपका बचता है इसको कंक्लूजन आप मान के चलिए कि आप इन दोनों का सार यहाँ पे निकाल के दिखा सकते हैं कि हमने क्या लिया। तो इस 80 परसेंट में एक तो एग्जाम्पल आपके बहुत इंपॉर्टेंट है, एक इमेजेस या पिक्चर बहुत इंपॉर्टेंट है, और इस टेन परसेंट में लिखने का क्या तरीका होना चाहिए कि एग्जामिनर को वो चीज़ें आप बहुत अच्छे से समझा पाएँ कम शब्दों में जो वो एक्चुअली आपसे उम्मीद करता है। तो ये भी जब हम मेंस में आएँगे ये सीरीज को चलते चलते तब हम आपको पूरे अच्छे से डिटेल में बता देंगे, आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। देखिए हिंदी भी है आपके इस जो मेंस एग्जाम में है, तो हिंदी आपको अगर आप देखिए मैं वापस यूपीएस यूपीपीसीएस की बात करता हूँ या यूपीएपी की बात करता हूँ, तो हिंदी आप देखिए आरओ का एग्जाम देंगे तो आपको मिलेगी, एआरओ का एग्जाम देंगे तो मिलेगी, यूपी एसआई का आप सब इंस्पेक्टर का एग्जाम देने जा रहे हैं तब आपको मिलेगा, लोअर पीसीएस आप दे रहे हैं यूपी लोअर पीसीएस तो मिलेगा, यूपी में अगर आप जो टीचर की टेट का एग्जाम दे रहे हैं तो आपको मिलेगा। तो देखिए हिंदी वाला अगर कोई यूपी का बंदा या खासकर यूपी नहीं बिहार के बंदे भी अगर हिंदी से डर रहे हैं तो हिंदी तो आप छोड़ ही नहीं पाओगे, हिंदी पे आपको कमांड रखनी होगी किसी भी अच्छे और बड़े एग्जाम को क्लियर करने के लिए। चलिए देखते हैं कि किस तरह से करना। देखिए अब UPSC वाले बंदे सोचेंगे हमारी बात ही नहीं की, देखिए उनकी भी बात की है, उनमें भी एक क्वालिफाइंग जो होता है एक लैंग्वेज क्लियर करने के लिए, वहाँ पे भी क्वालिफाइंग नेचर के अकॉर्डिंग आपको चाहिए होता है कि आपको एक एग्जाम पास करना है इंग्लिश और हिंदी का। बेशक वो क्वालिफाइंग ही पेपर होता है, उसके मार्क्स आपको इंक्लूड नहीं होते, लेकिन क्वालिफाई तो करना पड़ता है। मान लीजिए आपने सारी चीज़ें कर ली, आप उसमें फेल हो गए तो आप भी तब भी फेल हो, ठीक है। तो आप हिंदी ये बहुत ही इजी तरीके से देखिए हिंदी की सबसे ज़्यादा दो या तीन पॉपुलर यहाँ पे बुकें हैं, जैसे आदित्य पब्लिकेशन है एक, एक और जो है वो हरि प्रसाद करके हैं, शायद हरि प्रसाद नहीं उनका नाम कुछ और है, तो ऐसे मैं आपको दिखा दूंगा। वो दो हिंदी की बुकें जो लोग कर लेते हैं वो समझ लीजिए नाइन्टी परसेंट तक अचीव कर लेते हैं। अब वो उन दोनों बुकें के साथ प्लस एक्सपीरियंस जो टीचर है प्लस नोट्स वो सारा इंक्लूड करके हम यहाँ पे हिंदी पढ़ाएंगे, है ना। त्रुटि, लोकोक्तियाँ, मुहावरे, है ना, पर्यायवाची, ये सारी चीज़ें आपको बहुत अच्छे से करा दी जाएंगी। तो इसलिए मैं इस पर अभी इतना टाइम नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि हम लोगों का स्टेप जो होगा वो जनरल स्टडी, then Hindi, उसके बाद हम जो ये लो वाले जो ये सारी चीज़ें इन सबको कवर करेंगे टॉपिक वाइज।
कोशिश करेंगे कि डेली आपको एक क्लासेस दे दें एक टाइम फ्रेम पर, अगर डेली नहीं दे पाए तो आपको अल्टरनेटिव डे पे हम ज़रूर देंगे। जनरल नॉलेज जीएस जो होता है वो जनरल स्टडी होता है और जीएस के अंदर ही जन जीके भी आता है, ठीक है। तो ऐसा नहीं कि अगर आप जीएस पढ़ रहे हैं तो मतलब जीके के क्वेश्चन गए, और ये भी नहीं कह सकते कि आप जीके पढ़ के चले जाएँ। जनरल स्टडी समझ लीजिए एक समुद्र है और जीके हम एक तालाब या फिर एक कह सकते हैं कि एक नदी की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो जनरल स्टडी के में जो जीके के कुछ टॉपिक हैं वो मैं आपको बता दूंगा, जो जैसे करंट इंडियन कल्चर आ गया, एनवायरनमेंट, बॉटनी, इंडियन इकोनॉमी। हालांकि ये सारी चीज़ें डिटेल में पढ़ेंगे, है घुमा फिरा के वही सारी चीज़ें जब हम कवर करेंगे उसमें सारी चीज़ें आ जाएंगी। लेकिन फिर भी आप चाहें कि सर डिटेल्स में टॉपिक वाइज या फिर हमको इम्पोर्टेंट या हमें एक बार syllabus पूरा डिटेल में बता दीजिए, तो ये फुल है, कंप्लीट डिटेल है, इससे ज़्यादा कोई आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। बस आप बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, आपको पूरी मैं यहाँ पे एपीओ की तैयारी कराऊंगा। और कोई भी क्वेश्चन अगर आपको हो बच्चों तो आप कमेंट में दे सकते हैं, मैं उसका आंसर दूंगा। प्लस चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, शेयर कर लीजिए। और अगर कोई और भी हमारे पास जैसे UPSC का ग्रुप चल रहा है, पीसीएस का चल रहा है, यूपी लेखपाल की हम लोग तैयारी करा रहे हैं, यूपीएसआई बहुत ज़ोरों शोरों पे है, है ना। उसके साथ साथ अगर आपको चाहिए कि लोअर पीसीएस हुआ या एसएससी सीजीएल में जो हम लोग हैं मैथ एंड मैथ के साथ साथ क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, रीजनिंग और जो जी ए करंट अफेयर या उन सब की यहाँ पे अलग से एक सीरीज बनी हुई है और वो पेड है। तो मैं चाहता हूँ कि पहले आप यहाँ पे हमारा टीचिंग स्टाइल और सारी चीज़ें देख लें, अगर आपको सही लगता है तब आप ज्वाइन कीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching this video.